दोस्तों, bulbs, राइजोम्स, कॉम्स, ट्यूबर्स, इससे जो भी प्लांट्स ग्रो होता है बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है और इनको मल्टीप्लाई करना भी बहुत आसान है क्योंकि हमें खुद कुछ नहीं करना होता है, ये खुद ब खुद मल्टीप्लाई होते जाती है। आप देख सकते हैं किस तरह ये कैना लिलीज ग्रो किया है। सिर्फ मैं एक दो जो राइजोम्स है उसी को ग्रो की थी और इसे आप देख सकते हैं इसका भी एक दो बल्ब भी मैं लगाई होंगी और बहुत सारा अभी जो गमला भर गया है स्पाइडर लिली का।
Hello friends, welcome to the channel garden knowledge hub. Friends, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ बल्ब्स के जो प्लांट्स है उसको शेयर करूंगी, उसका update दिखाऊंगी। और जैसे कि मैं देख रही थी कि चैनल में जो बल्ब्स के वीडियो है वो बहुत ज़्यादा आप लोगों ने लाइक करा है, तो मुझे लगा क्यों ना मैं update दिखाती हूँ। और साथ ही फ्रेंड्स कुछ और प्लांट्स जो बल्ब से ग्रो हो सकती है उसको भी मैं शेयर करूंगी। और मैं अपनी बात करूं तो मुझे भी बल्ब्स लगाने बहुत अच्छा लगता है। इसका दो रीज़न है। एक तो बल्ब वाले जो प्लांट्स होता है उसमें बहुत ही मिनिमम केयर चाहिए होता है, या हम लोग बोल सकते हैं नो केयर वाली प्लांट्स होते हैं। और दूसरा, इसके प्रोपगेशन के लिए आपको आगे सोचना नहीं है, ये अपने आप मल्टीप्लाई होते जाती है। तो फ्रेंड्स, बरसात का टाइम है और इस समय आप बेझिझक सारे ही बल्ब्स के प्लांट्स को लगा सकते हैं, बल्ब्स लगा सकते हैं। बस इसको थोड़ा सा पानी से, ओवर वाटरिंग से बचाना है आपको, बहुत अच्छे से चलेंगे। और गर्मी के जो बल्ब्स है उसको भी आप अभी लगा सकते हैं। और चलिए देरी ना करते हुए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये प्लांट को, ये जो खूबसूरत सा फूल है ये lycoris का फ्लावर है। और ये देखिए इसमें चार फ्लावर है, तीन फ्लावर कल खिला था और एक आज खिला हुआ है। और इस, इस स्टिक में भी एक आज खिला हुआ है, ये देखिए। और इधर ये दो जो कली आपको दिख रहा है ये कल खिलने वाली है और ये छोटा सा है। तो मुझे लगता है इसमें चार चार फ्लावर ही आता है क्योंकि इसमें भी चार फ्लावर है और इसमें भी चार फ्लावर। और पहली बार मैं इस फ्लावर को अपने घर में हाँ, देख रही हूँ, इसके पहले मैं सिर्फ ऑनलाइन इसको देखी हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, पांच बल्ब्स हम लोगों ने मंगाए थे और पांच में ये देखिए इसमें और इसमें तो स्टिक निकल आया है। और एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि जो बल्ब्स वाले प्लांट्स होते हैं उसमें अगर आपको Flowering होता है तब बहुत ज़्यादा जो पत्तियां है वो नहीं निकलता है, सीधा स्टिक निकलता है जो Flowering स्टिक है। और ये देखिए ये और एक इसमें भी छोटा सा आपको दिख रहा है, ये निकल चुका है छोटा सा एक लीफ। और ये दो जो बल्ब है मुझे लगता है ये पीला रंग का lycoris का बल्ब है। और आप सोच सकते हैं ये लाल इतना सुंदर दिख रहा है, पीला भी बहुत सुंदर दिखने वाला है। और साथ में अगर इस तरीके का खूब सारे बल्ब्स हमारे पास हो तो कितना ना अच्छा दिखेगा, पूरा गमला भर के जब ऐसी Flowering होता है तो बहुत अच्छा लगता है।
तो इस तरीके के और भी बहुत सारे बल्ब्स आप इस समय भी लगा सकते हैं। ऐसे तो ये पूरे बरसात भर इसमें Flowering होता है। आप चाहे तो lycoris का जो बल्ब्स है अभी भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। तो कैसे लगाना है ये सारे आपको पुराने वीडियोस में मिल जाएगा। ये आप पुराने वीडियोस को देख सकते हैं, कैसे मिट्टी प्रिपेयर करना है, बल्ब्स को कैसे लगाने होते हैं, ये सारे चीजें आपको उस वीडियो में मिल जाएगी फ्रेंड। ये alocasia का प्लांट है, दो बल्ब मंगाए थे और तब मैंने आपको update भी दिखाई थी, लेकिन अभी आप देख सकते हैं एक भी बड़ा लीव्स आपको नहीं दिख रहा होगा। गर्मी के सीजन में जो हमारे यहाँ का जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा था और मैं थोड़ी दिन के लिए बाहर चली गई थी, तो उसका मॉइस्चर का ध्यान रखना नहीं हुआ और जिसके चलते गर्मी और शायद मॉइस्चर की कमी के कारण सारे जो पत्तियां है वो सारे जल गया था और फिर मैंने उनको काट के फेंक दिए। लेकिन बल्ब्स अभी जिंदा है, बल्ब्स खराब नहीं हुआ है, ये इसके बेनिफिट है। और देखिए अभी छोटे-छोटे निकल रहा है। ये दो बल्ब आपको दिखाती हूँ मैं यहाँ और ये। तो ये पानी को पसंद करता है, मॉइस्चर पसंद करता है, लेकिन ओवर वाटरिंग नहीं पसंद करता है ज़्यादातर जो एलोकेशियाज होते हैं। और आप देख सकते हैं ये दूसरा alocasia है। ये देखिए इसके जो ये स्टेम को आप देख सकते हैं, कलर इसकी कितनी खूबसूरत है फ्रेंड। और इसके लीफ को आप देख सकते हैं, एकदम आपको दिखेगा कि ब्लैक कलर के है, बहुत ही ज़्यादा डार्क ग्रीन है, ब्लैकिश ग्रीन हम लोग बोल सकते हैं। ये देखिए
फ्रेंड्स, ये जो alocasia है ये है alocasia कुकुलटा, जिसे चाइनीज टैरो, बुद्धा's हैंड भी कहा जाता है और बहुत ही ऑर्नामेंटली बहुत सुंदर दिखता है। ये देखिए,
ये भी बल्ब से ही ग्रो होता है, जितना जगह उसको मिलता है लीव्स उतना बड़ा आकार का होता है। इसी में से एक बल्ब निकाल के मैं ये पॉली बैग में लगाई थी और आप देखिए एक बल्ब चूंकि इसको इतना जगह मिल गया तो इसके लीव्स आप देख सकते हैं किस तरह बड़ा हो चुका है, एकदम पान के पत्तियां जैसे बहुत हद तक है। बहुत सुंदर है, आप साइज देख सकते हैं। ये देखिए बेहद खूबसूरत है फ्रेंड, ये देखिए। तो कुछ तो एलोकेशियाज होते हैं जिसको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, कुछ एलोकेशियाज को आप बाहर भी रख सकते हैं, बरसात में भी रख सकते हैं। और लेकिन मैं अपनी बात करूं तो इन इस दो alocasia बाहर ही पड़ा था। ये alocasia को अभी मैं थोड़ा सा ऐसी जगह रख दी जहां कंटिन्यूअस इसको बारिश ना मिले, बारिश का छींटा इसमें गिरे, लेकिन बारिश, क्योंकि यहाँ कंटिन्यूअस आजकल हमारे यहाँ बारिश हो रही है। और इधर देखिए इस तरह निकलता है, पप्स निकलती है, तो आप या इसको उठा के देखेंगे तो इसके नीचे भी आपको बल्ब मिलेगी। तो आ, मेरा ये कहना है कि ये जो प्लांट्स होते हैं बल्ब वाली प्लांट्स, इसको इसका प्रोपागेशन ये अपने आप करती है। आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, कोई कटिंग लगाने की भी ज़रूरत नहीं, अपने आप बल्ब मिलती है। और आप आप इसको अलग करके लगाएंगे तो आपको इसी तरह बड़ा सा बहुत सुंदर सा प्लांट आपको मिलेगा फ्रेंड। तो alocasia बहुत अच्छा रहता है और कैलेडियम भी बहुत इसी तरह बहुत हद तक है, जो कि रंग रंग बिरंगे जिसमें लीव्स आते हैं, जो आप पुराने वीडियो में मैं आपके साथ उसको शेयर की थी कैलेडियम्स को। ये सारे जो होते हैं ये ठंडी में डॉर्मेंसी में चले जाते हैं, सारे पत्ती गिरा देते हैं और उसके बाद जब ठंडी के बाद फिर इसका जब समय आता है आप देखेंगे कि अपने आप इसमें शूट्स निकल आते हैं। और तो उसको इसके बल्ब को फेंकना नहीं है, आपको परेशान नहीं होना है, उसको वहीं पड़े रहने देना है, उसी गमले में पड़े रहने देना है। अपने आप जब वो डॉर्मेंसी पीरियड में जाता है तो अंद, अंदर ही अंदर वो अपने आप को मल्टीप्लाई भी करते जाती है फ्रेंड्स। तो ये बेस्ट पार्ट है। तो इसीलिए आ, मैं आपको कह रही थी कि आप इस समय लगा सकते हैं, भले ही आपको बहुत सारे Flowering जो bulbs है उसमें फ्लावर नहीं मिल पाएगा, लेकिन आप अभी भी लगा सकते हैं। दोस्तों अगला जो प्लांट है वो है ज़ैमियोकुलकस ज़माइफोलिया, जिसे हम लोग जीजी प्लांट बोलते हैं। जी हाँ फ्रेंड, बहुत खूबसूरत सा प्लांट होता है ये, इंडोर प्लांट है और एकदम नो केयर वाली प्लांट है। ऐसे तो ये स्टेम कटिंग से लग जाती है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये मेरा स्टेम कटिंग से लगा हुआ है, लेकिन उसमें बहुत समय लग जाता है, आठ महीना नौ महीना लग जाता है। ये आप देख रहे हैं न्यू एक जो स्टेम निकला है ये नया निकला है और तभी निकलता है जब स्टेम के नीचे जो राइजोम है वो डेवलप होता है। लेकिन अगर आपके पास फ्रेंड्स इस तरीके का राइजोम अवेलेबल हो, ऐसे तो मार्केट में मुझे नहीं लगता मिल पाती है, लेकिन अगर आप अपने फ्रेंड सर्कल से इस तरीके का राइजोम डिवीजन से आप अगर ले पाते हैं प्लांट, बहुत आसानी से वो लग जाती है। या फिर आपके पास अगर एग्जिस्टिंग प्लांट है और आप इसके डिवीजन से आप नया प्लांट नए गमले तैयार कर सकते हैं। ये देखिए ये जीजी का ब्लैक वैरायटी है, ये भी बहुत सुंदर है और महंगा भी रहता है। और इसका जो कॉमन ग्रीन वैरायटी है वो भी कॉस्टली रहता है, दो सौ ढाई सौ के नीचे तो नहीं मिल पाता है। लेकिन अगर आपको एक आप खरीद सकते हो और उससे आप प्रोपागेट करके नए प्लांट्स डेवलप कर सकते हैं। और ऐसे तो लीफ कटिंग से भी प्रोपागेट हो जाती है, लेकिन वो उतना आसान नहीं, उसमें और ज़्यादा समय लग जाती है और आपको इस तरीके का स्टेम जो है वो मिलने में तो और बहुत समय लग जाता है।
अगला जो पौधा है वो है वाटर लिली। वाटर लिली दोस्तों लोटस नहीं है ये, इसके साइज़ जो है थोड़ा छोटा आकार होता है इसका और इसके लीव्स भी अलग तरीके का होता है। ये देखिए इस तरह लीव्स में कट मार्क होता है। लोटस में ऐसा नहीं होता, लोटस के जो पत्तियां हैं काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं। वाटर लिली में भी आपको कई सारे कलर्स मिलते हैं, तो इसको भी आप ट्यूबर लाइक राइजोम से लगा सकते हैं, जैसे कि हम लोग लोटस लगाते हैं।
दोस्तों अगला जो प्लांट है वो है sudarshan का प्लांट और इसे बहुत लोग क्राइनम लिली भी बोलते हैं। और ये देखिए इसकी जो पत्तियां है काफ़ी चौड़ी-चौड़ी होती है और ये भी कैना लिली जैसे ही राइजोम डिवीजन से आप इसको लगा सकते हैं। इसमें गुच्छों में फूल खिलते हैं, जैसे स्पाइडर लिली में खिलते हैं, ठीक उसी तरह इसमें भी फ्लावर गुच्छों में आते हैं और फूल जो है सफ़ेद रंग का होता है, खुशबू वाली होती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अभी हाल ही में हम लोगों ने इसके कुछ जो न्यू प्लांट्स है इसको लिए थे, तो आप इस तरीके से डिवीज़न करके आप नया पौधा तैयार कर सकते हैं। राइजोम का एक पोर्शन भी आपको मिल जाता है तब भी ये लग जाता है और कोई दिक्कत नहीं होता है उसमें। और अगर आप सारे पत्तियों को काट देंगे लगाते टाइम न्यू प्लांट से तो काफ़ी अच्छा रहता है, चांसेस हंड्रेड परसेंट रहता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ये क्राइनम लिली या sudarshan जिसे हम बोलते हैं उसी का वेरीगेटेड है, इसमें भी सफ़ेद रंग का फूल खिलता है। और ठीक इसी तरह आप इसको भी डिवीजन करके आप
नया पौधा तैयार कर सकते हैं।
दोस्तों अगला जो प्लांट है बेहद खूबसूरत सा एक इंडोर प्लांट है, ये है ऑक्सालिस ट्रायंगुलरिस। और ये देखिए इसके पत्तियाँ किस तरह वेरीगेटेड है, पर्पल कलर का लीव्स है। और ये भी छोटे-छोटे कॉम्स जो कि बल्ब जैसे ही होता है और इससे ये प्रोपगेट आसानी से होते हैं। और इसके फूल भी बेहद खूबसूरत दिखता है फ्रेंड्स। और ये इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में बहुत अच्छा करता है। धूप में रखने से पत्तियां जलने जलने सा हो जाता है, तो अगर एक शेड लविंग प्लांट है,
इसको भी आप इस समय बहुत आसानी से लगा सकते हैं। दोस्तों इस समय आप एमरलीज के बल्ब्स भी लगा सकते हैं। और ये देखिए अभी हाल ही में मैंने एमरलीज के दो बल्ब लगाई हूँ जो मुझे ज्योति से मिली है, प्रकृति की क्लोज चैनल से। ये सफ़ेद रंग का एमरलीज और ये देखिए एक रेड ऑरेंज आप बोल सकते हैं, ये दोनों मेरे पास नहीं है। एमरलीज में ऐसे तो बहुत सारे शेड्स आते हैं और आप देख सकते हैं किस तरह दोनों में लीव्स निकल आ चुका है। तो इस समय आप इसको भी लगा सकते हैं, भले ही अभी आपको फ्लावर नहीं मिल पाएगा।
फ्रेंड्स अगला जो update है ये देखिए, ये अमेज़ॉन लिली, इसमें भी बहुत खूबसूरत फ्लावर आती है वाइट कलर का। और ये देखिए आ, मेरे जो प्लांट्स है इसका, इसमें दो दो लीव्स निकल आया है और एक जो बल्ब लग रहा था ख़राब हो गया, उसमें भी स्प्राउटिंग दिख रहा है मुझे। आप इसको भी इस समय लगा सकते हैं, इसका Flowering सीज़न है और मैच्योर्ड बल्ब आपको मिलेगा तो Flowering भी देखने को मिलेगा।
दोस्तों, इस समय आप करकुमा के भी राइजोम्स लगा सकते हैं। ये भी जिंजर फैमिली से बिलोंग करता है और जो कि जो हम लोग हल्दी यूज़ करते हैं वो भी करकुमा ही है, करकुमा लोंगा साइंटिफिक नेम है। और कुछ टाइम पहले मैं इसके राइजोम को लगाई थी और आप अभी देख सकते हैं छोटा सा बहुत आपको दिख रहा होगा स्प्राउट आ चुका है। तो देखते हैं कितने समय में ये ब्लूम करता है। ब्लूमिंग सीज़न अभी है इसका, ये जो बरसात का सीज़न है इसी समय ये ब्लूम करता है और कभी भी आप इसको लगा सकते हैं।
दोस्तों, आप इस समय कैला लिली के राइजोम्स को भी लगा सकते हैं ताकि ठंड ख़त्म होते ही आपको कैला लिली के फ्लावर्स देखने को मिले। तो इस समय आप किसी भी ऑनलाइन स्टोर से इसको ख़रीद सकते हैं।
दोस्तों, आशा करती हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करने बिल्कुल भी ना भूलें। जो नए फ्रेंड्स हैं वो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स इसी तरह चैनल के साथ बने रहिए। Thank you for watching. Happy gardening friends.